यूट्यूब चैनल का मॉनिटाइजेशन क्या होते हैं। मुझे ऐसे वीडियो बनाने की ज़रुदत नहीं भड़ती। लोग अगर कमेंट न करते हैं और लोग सर्च न करते हैं इस बारे में। यूट्यूब चैनल जहां पर हम लोग बात करते हैं यूट्यूब टिप्स यूट्यूब ब्लोधिंग टिप्स यूट्यूब आपडेट्स यूट्यूब निव उसके बारे में। और मैं वह आपके साथ हमेशा की तरह रॉनिय स्टार्क। सबसे पहले मैं आपको बता देते हैं अगर नहीं पता है तो आप इस वीडियो पर रुख सकते हैं और अगर आपको यह पता है और उसके बावजुद के विडियोस देख रहे हैं तो आप मतलब आसोगे सबसे पहले चीज़ आपको इतना ध्यान में रखना है कि YouTube में जितने भी लोग वीडियो बनाते हैं जितने भी YouTube channel monetization इसके बावजूद भी बहुत कुछ है जिसके आधार पर आप लाखों कमा सकते हैं लेकिन उसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे यहाँ पर फिलल हम लोग बात कर रहें YouTube monetization क्या है अब सबसे पहरी बात मैं आपको बताने की कोशिश करते हूँ देखिए YouTube channel के उपर आप चाहे कोई भी T-series के गाना ले लो या फिर कोई भी movies ले लो या फिर कोई भी content creator gamers किसी का भी वीडियो ले लो अगर उनके वीडियो देखते हो तो वहाँ पर आपको कुछ ad दिखने को मिलते हैं चाहे वो Amazon की हो चाहे वो flip card की हो चाहे वो आपके good rich company का क्यों ना हो तो वहाँ पर आपको ad दिखने को मिलते हैं जब आप ad देखते हो तो वो ad जो देते हैं मतलब ad ऐसे हवा पे नहीं बैट के आते ad जो देते हैं वो companies होते हैं जैसे कि Amazon वालों ने अगर ad YouTube के उपर चलाते हैं तो उसके लिए YouTube को या फिर Google को पैसे देने पड़ते हैं उसके बाद जाकर YouTube अपने उपर वो ad चलाते हैं अब YouTube का ad चलाने के लिए जरिया चाहिए जहांपे वो ad चला सके YouTube तो खुद एक platform है वहाँ पे काम करते हैं हमारे जैसे creators तो YouTube क्या करते हैं हमारे creators के वीडियो के उपर वो ad चलाते हैं हम महनत करते हैं वीडियो बनाते हैं इसी वज़य से वो वीडियो के उपर अगर ad चलाते हैं उसका एक percentage हमें भी YouTube को देना पड़ते हैं तो यही होता है basically जरिया अब मैं आपको बता देता हूँ monetization क्या होते हैं यह बताने की जरूरत था आपको देखिए monetization यह होते हैं जब आप content creator हैं आप YouTube पर वीडियो बना रहा है तो उस time पे पहले क्या होता था यहां से 4-5 साल पहले ऐसा कोई rules नहीं था कि आप YouTube पे आओ आज से वीडियो बनाओ आज से ही पैसा कमा पाओगे आज से ही आपके वीडियो के उपर add चलेंगे लेकिन अंत में जब जीओ आया basically जीओ आने के बाद से हमारे एंडिया पे उसके बाद से ही monetization का कुछ policies को change कर दी गई है क्योंके लोग क्या कर रहे थे वहाँ पे आके मतलब उल्टे सिधर content डालके मतलब एक माहिने में बहुत सारा पैसे कमा लेते थे तो YouTube पे देखा और उसके बाद जाके YouTube अपने policies को update किया वहाँ पे YouTube क्या लाया कि आपको 4000 घंटे watch time चाहिए अपने channel के उपर मतलब पूरे channel पे मानो आपके channel पे 50 वीडियो है वो 50 वीडियो को कुल मिलागर अगर 5000 लोग भी देखते हैं तो वो वीडियो जितने बार वो लोग देखेंगे वो सारे time को calculate करके पूरा time को पूरा channel वीडियो को आपको 4000 घंटे का watch time चाहिए साथी साथ आपको 1000 subscribers चाहिए जिस डेट से आप वीडियो अपलोट करोगे उस डेट से आने वाले सालों तक उस डेट में मतलब एक साल के अंदर ये आपको करना होगा उसके बाद अब monetization के लिए review करवा सकते हैं YouTube टीम से मतलब आपको वहाँ पे action दिखेंगे जहाँ पे आप क्लिक करके review पे भेज सकते हैं अपने channel को कि भाई YouTube हमने वीडियो बनाया थे आप अब review कर दो कि हमारा channel सही भी है monetization के लिए मतलब इसके उपर हैं आप सही content बनाते हैं खुद का content है मतलब आप कहीं सर्फ डाउनलूड नहीं कर रहे हैं किसी का वीडियो उठा कर नहीं डाल रहे हैं किसी का picture नहीं ला मतलब बार-बार किसी का picture लगा नहीं रहे है thumbnail अपना खुद का बना रहे हैं यह सब बहुत कुछ है तो guys यह सब चीज़े अगर आप follow कर रहे हैं खुद का content है वो तो उसके बाद जाकर आपके channel monetize होते हैं monetize हम इसे कहते हैं मतलब जाब आपके channel के ओपर add चलने की रस्ता खुला हो तो यह रस्ता खोलने को कहते है monetization तो यही था basically funda and basic knowledge था मैंने आपको बहुत आम तरीके से समझाने के कोशिश किये देखो भाई अगर आप पहली दफा में यह देख रहे है monetization क्या है आपको यह पता नहीं है तो आपके लिए यह मतलब इतने आम तरीके से बताना मेरे लिए मतलब सही था क्योंकि मेरे खायल से यह सही था नहीं तो आप अगर और भी deeply बताएंगे deeply बात करेंगे कि यह करना होगा ऐसे करना होगा तो आप समझ नहीं पाएंगे इसी वजह से आपको एकदम पूरा general तरीके से बताने की कोशिश किये तो basically यही होते है monetization and guys एक request मैं आपके बस करता हूँ देखिए अगर आप एक content creator है आगे चाहते हैं मैं content बनाओ पैसे कमाओ YouTube से Instagram से Facebook से कहीं बर्विच से ऐसे online से अगर आप पैसे कमाना चाहते है YouTube में काम करना चाहते है तो please channel को subscribe किजिए और अगर आप यह नहीं चाहते है बस ऐसे ही जानन पर जितने भी creators है वो लोग रहें तो guys फिलाल था इतना ही आपको बताने वाला था आप लोग मुझे comment करके बता सकते हैं आपके क्या राय है या फिर आप लोगों का कोई भी परेशानी है या फिर आप किसी भी तौर पर ऐसे knowledge चाहते है तो उस तो पर हो सकते हम लोग अग कर सको इसी वज़े से और अगर आप देखना चाहते हैं यूट्यूब से लोग movies अपलोड करके महिने में 5-6 लाग तक कमा रहें वो कैसे तो left वाला वीडियो को choose किजिए और अगर आपको नहीं बता यूट्यूब में हपते में कितने वीडियो अपलोड करने से आपके चै किजिए बीच वाला गोल बटन दबाके प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब किजिए तकिन फ्यूचर हमारा और एक बार जरूर मुलाकात हो